Hello friends, welcome back to Kajal's kitchen. आज हम बनाने जा रहे हैं suji aloo cutlets. इसे बनाना बहुत ही आसान है, सिर्फ और सिर्फ 10 मिनट में हमारा यह जो नाश्ता है कुरकुरा सा रेडी हो जाता है और इसके जो इंग्रेडिएंट्स हैं आसानी से हमारे घर में मिल जाते हैं। तो चलो हम कटलेट बनाना शुरू करते हैं। कटलेट बनाने के लिए हम यहाँ पे सबसे पहले एक पैन लेंगे। पैन में हम ऐड करेंगे ऑयल। मैंने यहाँ पे रिफाइंड ऑयल लिया है और वन टेबलस्पून हमने यहाँ पे ऑयल ऐड कर देना है। ऑयल को अच्छे से हम गर्म होने देंगे। गर्म हो जाने पर हम इसमें ऐड करेंगे क्यूमिन सीड्स, जिसे हम जीरा बोलते हैं, और ये मैंने लिया है हाफ टी स्पून, हम इसमें डाल देंगे। और इसके बाद हम इसमें ऐड करेंगे कैरम सीड्स, अजवाइन है हाफ टी स्पून। अभी हम इसमें ऐड करेंगे हरी मिर्च। हरी मिर्च को मैंने बारीक बारीक चॉप कर लिया था, यहाँ पे मैंने दो हरी मिर्च ली हैं। और उसके बाद हम इसमें ऐड करेंगे ginger garlic paste, half teaspoon हम इसमें डाल देंगे। यहाँ पे मैंने होममेड जिंजर गार्लिक पेस्ट लिया है और इसकी जो रेसिपी है आपको जल्दी मिल जाएगी और इसे आप जो है सिक्स मंथ्स तक स्टोर भी करके रख सकते हैं। हमने इसे जो है एक से दो मिनट तक अच्छे से पका लेना है। एक से दो मिनट के बाद हम इसमें ऐड करेंगे पानी। यहाँ पे हमने दो कप पानी इसमें ऐड करना है। फ्लेम को हम यहाँ पे मीडियम रखेंगे। मीडियम फ्लेम पर हम जो है इसे अच्छे से बॉयल होने देंगे। अभी हम इसमें ऐड करेंगे नमक। यहाँ पे हाफ टी स्पून नमक लिया मैंने और उसके बाद हम इसमें ऐड करेंगे red chilli flakes half teaspoon और उसके बाद हम इसमें ऐड करेंगे हरा धनिया, फ्रेश हरा धनिया है वन टेबल स्पून हम इसमें डाल देंगे और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। हमने इसे अच्छे से मिक्स कर लेना है और लास्ट में हम इसमें ऐड करेंगे यहाँ पे रवा, जिसे हम सूजी बोलते हैं, सैमोलिना बोलते हैं। एक कप ली है हमने, इसे थोड़ा थोड़ा करके इसमें डालना है और लगातार चलाते हुए अच्छे से मिक्स कर लेना है ताकि इसमें कोई भी गांठ ना बन जाए। इसे अच्छे से मिक्स करते रहेंगे, थोड़ा थोड़ा करके हमने सूजी को डालते रहना है और हमने यहाँ पे इसका जो है मिक्सचर रेडी कर लेना है। हमने सारी की सारी सूजी इसमें डाल दी है। मिक्सचर को हमने यहाँ पे अच्छे से मिक्स कर लेना है। फ्लेम को हम यहाँ पे लो कर देंगे और मिक्सचर को लगातार चलाते हुए अच्छे से मिक्स करते रहेंगे जब तक कि इसका जो है डो फॉर्म में ना आ जाए। अच्छे से इसे हिलाते रहना है और ताकि गाढ़ भी ना बने और मिक्सचर भी अच्छे से मिक्स हो जाए। हमारे यहाँ पे मिक्सचर जो है थोड़ा थोड़ा सा जो है डो फॉर्म में आ रहा है। लगातार चलाते हुए हमारा जो मिक्सचर है डो फॉर्म में आ गया है। और अभी हम इसमें ऐड करेंगे बॉइल्ड पोटैटोज़, उबले हुए आलू हैं, दो आलू हैं, इसमें डालकर इसे अच्छे से मिक्स कर लेना है। हमने यहाँ पे दो उबले हुए आलू लिए हैं और अगर आप चाहें तो यहाँ पे तीन आलू भी इसमें ऐड कर सकते हैं। हमारे यहाँ पे मिक्सचर जो है रेडी हो गया है। अभी हम इसे अच्छे से ठंडा होने देंगे। देखो बिल्कुल डो फॉर्म में आ गया ना, तो अभी हमने यहाँ पे फ्लेम को ऑफ कर देना है, मिक्सचर को अच्छे से ठंडा होने देना है। और ठंडा हो जाने पर हम अपने हाथों को जो है अच्छे से ग्रीस कर लेंगे घी के साथ, तेल के साथ। और हमने मिक्सचर में से थोड़ा सा मिक्सचर लेना है और उसे इस तरह से प्रेस करते हुए थोड़ा थोड़ा सा टिक्की की शेप, कटलेट की शेप दे देनी है हमने इसे इस तरह से। हमने यहाँ पे ध्यान रखना है किसी भी तरह का जो है इसके ऊपर जो है क्रैक ना रहे, नहीं तो ये जो cutlets हैं फट सकते हैं जब हम इसे फ्राई करेंगे तो।
और इस तरह से हमने जो है सभी cutlets रेडी कर लेने हैं। मिक्सचर को जो है अच्छे से हाथों में लेते हुए प्रेस करते हुए इस तरह से हमने कटलेट बना लेने हैं। हमने यहाँ पे कटलेट की शेप दे देनी है और बाकी बचे मिक्सचर की जो है हम इसी तरह से cutlets रेडी कर लेंगे। हमारे यहाँ पे सभी cutlets रेडी हो गए हैं और ऑयल को हमने पहले से गर्म होने के लिए रख दिया था। तो अभी हम चलते हैं अगले स्टेप की ओर। यहाँ पे हमारा ऑयल जो है अच्छे से गर्म हो गया है। हमने यहाँ पे ऑयल जो है मीडियम हॉट ऑयल में इसे फ्राई करना है। एक टाइम पे जितने इसमें cutlets आते हैं उतने ही हमें डालने हैं। इसे जो है ओवरलोड नहीं करना है, नहीं तो हमारे जो cutlets हैं फट सकते हैं। मैं आपको बता रही हूँ, जैसे कि हम इसे जो है ओवरलोड कर देंगे तो कटलेट जो है फटने का डर रहता है, इसीलिए हमने यहाँ पे जो है एक साथ इसे नहीं भरना है कढ़ाई को। और अभी हमने जो है एक साइड से फ्राई हो जाने पर इसे दूसरी साइड पलट देंगे। और ये जो कटलेट है बनाना बहुत ही आसान है। सूजी की जो है सबसे आसान रेसिपी है, इसे आप आसानी से बना सकते हैं। घर में गेस्ट आ रहे हैं शाम को चाय के साथ आसानी से हमारे जो cutlets है रेडी हो जाते हैं। और आप देख रहे हैं किस तरह से बनाने में भी बहुत ही आसान है और आपके बच्चों को भी ज़रूर पसंद आएंगे। आप ये रेसिपी ज़रूर ट्राई करना। और हमारे यहाँ पे जो cutlets है एक सुंदर सा कलर आ गया है, अभी हम इसे निकाल लेंगे और बाकी बचे cutlets भी हम इसी तरह से फ्राई कर लेंगे। हमारे यहाँ पे सभी cutlets बनकर बिल्कुल तैयार हो गए हैं और मैं इसे सर्व कर रही हूँ यहाँ पे टोमेटो सॉस और हरी चटनी के साथ। और इसे आप जो है चाय के साथ भी सर्व कर सकते हैं। हमारे यहाँ पे cutlets बनकर बिल्कुल तैयार हैं। है ना बनाने में बहुत ही आसान, तो आप भी ये रेसिपी ज़रूर ट्राई करें। और अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगी तो प्लीज़ आप like करें, शेयर करें और मेरे चैनल को subscribe करना ना भूलें। Thank you for watching.